बेसल शूट्स क्या है, इसके गुलाब के पौधे के ऊपर क्या फ़ायदे हैं और हमारे पौधे को बेसल शूट्स की ज़रूरत क्यों होती है, जंगली ब्रांच और बेसल शूट्स में क्या अंतर है। इसके साथ ही वो कौन सा fertilizer है, वो कौन सा होममेड fertilizer है जिसको कि दे करके गुलाब के ऊपर आप बहुत सारी बेसल शूट्स, बहुत सारे एरियल शूट्स, बहुत सारे फूल अपने गुलाब के पौधे के ऊपर ले सकते हैं। तो friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है गुलाब का पौधा। और आज का जो हमारा टॉपिक है कि गुलाब के पौधे के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बेसल शूट्स आप कैसे ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग आप कैसे ले सकते हैं, क्योंकि आने वाला जो टाइम है वो गुलाब के पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया टाइम है। तो जो टेक्निक आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ, जो टिप्स मैं आपको दे रही हूँ, इसको आप अपने गुलाब के पौधे के ऊपर अगर अपनाते हैं तो आपके पौधे के ऊपर बेसल शूट्स के साथ बहुत सारे एरियल शूट्स और बहुत सारी फ्लावरिंग आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट, आखिर ये बेसल शूट्स होता क्या है। बेसल शूट्स यानी वो ब्रांच, वो शाखा जो बिल्कुल ग्राफ्टिंग नोड के ऊपर से या ग्राफ्टिंग नोड के पास से निकल करके आती है, उसको हम कहते हैं बेसल शूट्स। बेसल शूट्स गुलाब की प्राइमरी ब्रांच होती है, ये बिल्कुल नीचे से निकल करके आती है, तो इसीलिए ये बहुत मोटी और स्ट्रांग होती है। लेकिन जो ऊपर ब्रांचेस निकल करके आती हैं, यानी कि बेसल शूट्स के ऊपर और सेकेंडरी ब्रांचेस निकल करके आती हैं, एक ब्रांच के ऊपर दूसरी ब्रांच, इसको हम सेकेंडरी शूट्स कहते हैं। इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है कि बेसल शूट्स की ज़रूरत आखिर गुलाब के पौधे को होती क्यों है, बेसल शूट्स के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो जिस भी गुलाब के पौधे के अंदर जितनी ज़्यादा बेसल शूट्स निकल करके आती है वो पौधा बहुत ज़्यादा मजबूत होता है और इस पौधे के ख़राब होने के चांसेस भी कम से कम रहते हैं। इसका तीसरा फ़ायदा है कि आपके गुलाब के पौधे के अंदर जितनी ज़्यादा बेसल शूट्स आएंगी, ऊपर जाके आपका पौधा उतना ही ज़्यादा घना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा ये ब्रांचेस ऊपर भी निकालेगा, जिससे कि आपका पौधा ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट है कि बेसल शूट्स और जंगली शूट्स, यानी जो बेसल ब्रांच है और जंगली ब्रांच है, इसके अंदर अंतर क्या है। काफ़ी सारे लोग इस चीज़ को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं। बेसल शूट्स हमेशा ग्राफ्टिंग नोड के ऊपर से निकल करके आता है। जब भी आप ग्राफ्टेड गुलाब लेकर आते हो, इंग्लिश गुलाब लेकर आते हो, तो उसके ऊपर एक नोड, ग्राफ्टेड नोड होता है। तो जितनी भी ब्रांच इस नोड के ऊपर से निकल करके आ रही है वो सारी की सारी बेसल ब्रांच है। लेकिन ये जो नीचे का हिस्सा आप देख रहे हैं ये है जंगली ब्रांच का हिस्सा। इस एरिया से जो भी ब्रांच निकल करके आएगी या फिर मिट्टी में कहीं और से निकल करके आएगी, तो ये सारी ब्रांच जंगली ब्रांच है और इनको आपको तोड़ देना है। जैसे कि ये वाली ब्रांच आप देख रहे हैं, इस पौधे का जो ग्राफ्टिंग नोड है वो काफ़ी ऊपर है और नीचे से ये काफ़ी सारी जो ब्रांचेस निकल करके आ रही हैं ये सारी जंगली ब्रांच है, तो इनको आपको अपने पौधे के अंदर नहीं रखना है। जैसे कि ये वाला पौधा आप देख रहे हैं, इसका ग्राफ्टिंग नोड भी काफ़ी ऊपर है और इसमें भी मिट्टी में नीचे से ये देख रहे हैं आप, ये नीचे से जो निकल करके आ रही है ब्रांच, ये भी जंगली ब्रांच है। तो जंगली ब्रांच और बेसल ब्रांच में पहचान करना बहुत ज़रूरी है, वरना कभी-कभी लोग क्या करते हैं कि जो जंगली ब्रांच है इसको अपने पौधे के अंदर छोड़ देते हैं और जो बाकी मेन ब्रांच है इसको काट करके निकाल देते हैं और ऐसे पौधे कभी भी फूल नहीं देते हैं, बस बढ़ते चले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप गुलाब लगाने के शौकीन हैं तो ये कुछ बेसिक जानकारी है गुलाब के पौधे के बारे में जो कि आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि हमें गुलाब के पौधे के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा अगर बेसल शूट्स लेने हैं तो हमको करना क्या है। यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनका कि ध्यान आपको रखना है। सबसे पहला काम जो आपको अपने गुलाब के पौधे के ऊपर करते रहना चाहिए वो है इसकी प्रूनिंग, इसकी कटाई छटाई। जब भी इसका सही टाइम आता है इसकी प्रूनिंग का, तो थोड़ी-थोड़ी प्रूनिंग आप इसकी करते रहें। जैसे ही एक फूल आने के बाद फूल सूखे तो थोड़ी-थोड़ी आप इसके टिप को ज़रूर काट दो, क्योंकि ये जो प्रूनिंग है ये आपके पौधे की जड़ों को मोटिवेट करती है ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस को निकालने के लिए। अब जो दूसरा पॉइंट है जिसका आपको ध्यान रखना है वो है आपको पौधा खरीदते समय। जब भी आप गुलाब का पौधा खरीदते हैं तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो ग्राफ्टिंग नोड है वो बहुत ज़्यादा ऊपर ना हो। ग्राफ्टिंग नोड डेढ़ से तीन इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही जब पौधे को आप घर लाकर रिपोर्ट करते हैं तो मिट्टी से जो ग्राफ्टिंग नोड है इसकी जो दूरी है इसको सिर्फ एक से दो इंच के बीच में ही आप रखो। अगर आप बहुत ऊपर रख दोगे तो ऐसे पौधे में आपको बेसल शूट्स कम मिलेंगे। जैसा कि मैं कुछ पौधे आपको दिखा देती हूँ, मेरे जिन पौधों के जो ग्राफ्टिंग नोड है वो बहुत ज़्यादा ऊपर है, तो आप देख सकते हैं कि ग्राफ्टिंग नोड के पास से निकल करके बहुत कम ब्रांचेस हैं। एरियल ब्रांच निकलेगी ऐसे पौधे में, लेकिन आपको बेस से ब्रांचेस कम मिलेंगी। फ्रेंड्स, ये जो टेक्निक मैं आपको बता रही हूँ ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ कि जिस भी पौधे का ग्राफ्टिंग नोड जितना नीचे होता है वो पौधा उतना ही ज़्यादा बेसल शूट्स निकालता है। अब हम बात कर लेते हैं न्यूट्रिशन की कि वो कौन सा फर्टिलाइज़र है, वो कौन सा न्यूट्रिशन है जो हमारे पौधे को चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा बेसल शूट्स निकालने के लिए। तो यहाँ पर मुख्य रूप से चार चीज़ें गुलाब के पौधे में होनी चाहिए। पहला है नाइट्रोजन, दूसरा फास्फोरस, इसके साथ कैल्शियम और थोड़ी सी मात्रा चाहिए सल्फर की। अगर ये चारों आपके पौधे की मिट्टी में अच्छी मात्रा में है और जो स्टार्टिंग में मैंने कंडीशन बताई ये भी आपके पौधे में है, तो आपका पौधा भरपूर मात्रा में बेसल शूट्स निकालेगा। इसके लिए जो सबसे पहला टिप है कि आप महीने में, दो महीने में थोड़ा बहुत कंपोस्ट अपने गुलाब के पौधे को ज़रूर दे दें। कंपोस्ट आप कोई भी दें, चाहे आप गोबर की अच्छे से डिकम्पोज खाद दें या फिर आप सबसे बढ़िया रहेगा वर्मी कंपोस्ट। आप वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं, क्योंकि अगर आप गोबर की खाद देते हैं तो गोबर की खाद नई नहीं होनी चाहिए। अगर आप नए नए गोबर को अपने पौधे के अंदर डाल दोगे तो वो जड़ों को जला देती है और आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए अगर आपके पास घर में कंपोस्ट नहीं है तो सबसे बढ़िया नेचुरल कंपोस्ट है यूज्ड टी कंपोस्ट, और इसको बनाने के लिए कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाय पीते हैं घर में तो सिर्फ जो चाय आप उबाल लेते हैं उस चाय पत्ती को जो चाय की छन्नी में बच जाती है उसको आप धो करके सुखा लो। और आप देख सकते हैं कि मैं बहुत सारे लगभग रोज़ ही चाय पत्ती इकट्ठा करती रहती हूँ और बहुत सारा कंपोस्ट मेरे पास हमेशा रहता है मेरे हर पौधे के लिए। आप भी इस तरीके से नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए कोई कंपोस्ट ना लेकर के अगर ये वाला इस्तेमाल चाय की पत्ती डालते हैं तो गुलाब के पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया fertilizer है। जैसे कि आप देख रहे हैं, आज की चाय पत्ती को मैंने पहले ही धो करके सुखाने के लिए धूप में रख दिया है। फ्रेंड्स, ये सबसे आसान तरीका है चाय की पत्ती का कंपोस्ट बनाने का। इसमें आपको सिर्फ चाय पत्ती को अच्छे से धो करके इसको धूप में सुखाना है और आपका कंपोस्ट रेडी है। नाइट्रोजन के साथ इसके अंदर टैनिक एसिड पाया जाता है जो कि गुलाब के पौधे के लिए एक बहुत ही बढ़िया fertilizer का काम करता है। फ्रेंड्स, पॉट की साइज़ के हिसाब से इसका जो इस्तेमाल है आपको एक चम्मच से लेकर के पाँच चम्मच तक करना है। जो नॉर्मल हमारे पास चम्मच होता है घर में हम इस्तेमाल करते हैं उसी का आप माप ले सकते हैं। और जो ये मेरे पॉट का साइज़ है ये दस इंच का है, तो इसमें मैं तीन चम्मच सूखी चाय की पत्ती दे रही हूँ। अगर आपके पॉट का साइज़ छोटा है यानी आपका पौधा छोटा है तो आप इसकी मात्रा को एक चम्मच या दो चम्मच भी रख सकते हैं, या फिर आपका पॉट ज़्यादा बड़ा है, पौधा आपका ज़्यादा बड़ा है तो आप पाँच चम्मच तक इस चाय की पत्ती को भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो fertilizer था ये तो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करेगा, लेकिन अब जो दूसरा fertilizer मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि इसी पौधे में मैं डालने वाली हूँ इसी चाय पत्ती के साथ, वो एक कमाल का fertilizer है और आजकल आप सर्दियों में उस fertilizer को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इससे आपके गुलाब के पौधे को फास्फोरस, सल्फर और कैल्शियम तीनों ही चीज़ें मिल जाएंगी। ये एक कमाल का बायो एंजाइम है। इसको अगर आप एक बार बना लोगे तो ये आप महीनों अपने पास रख लोगे, ये ख़राब नहीं होगा। ये एक बहुत ही आसान टेक्निक है और इस तरीके से बने fertilizer में कोई भी फंगस, चींटी या कीड़े आपके पौधे के अंदर नहीं लगेंगे। अब ये fertilizer क्या है और आपको इसको कैसे बनाना है, चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, आजकल सर्दियों में सेब मार्केट में बहुत ज़्यादा मिलता है और आप भी अपने घर में सेब ज़रूर लेकर के आते हैं। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि जो सेब के छिलके हैं वो निकाल करके फेंक देते हैं, लेकिन अगर आपके पास घर में पौधे हैं तो आप ये छिलके कभी भी ना फेंकें, क्योंकि आपके पौधे के लिए ये जो छिलके हैं ये कमाल का fertilizer का काम करते हैं। और एक बार इस fertilizer को बना करके आप अपने पौधे में ज़रूर देखें। तो छिलके निकालने के बाद आप क्या कर सकते हैं कि चार पांच सेब के छिलकों को आप फ्रीज़ में रख दो, स्टोर करके रख दो, यानी इतनी मात्रा आप इकट्ठा कर लो जिससे कि हम इसका fertilizer तैयार कर सकें।
आप कितनी भी मात्रा सेब के छिलके का इस फर्टिलाइज़र को बनाने के लिए कर सकते हैं। अब हमको चाहिए एक कोल्ड ड्रिंक की बॉटल जिसका टाइट ढक्कन हो। आप कोई भी ऐसी बॉटल ले लीजिए जिसका जो मुंह है वो छोटा हो और इसका टाइट ढक्कन हो। ऐसे ही बॉटल का इस्तेमाल आपको करना है इस फर्टिलाइज़र को बनाने के लिए। अब हमें करना क्या है कि ये जो छिलके हैं जितने भी आपके पास हैं ये सारे के सारे आप इस बॉटल में भर लो, कुछ इस तरीके से जैसे कि मैं ये छिलके इस बॉटल में भर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कि लगभग सारे छिलके मैं इस बॉटल में ऐसे ही भर लूँगी। इसके बाद हमको करना क्या है कि जो बाकी हिस्सा बॉटल का बचता है इसके अंदर आपको नॉर्मल पानी को भर लेना है। बस यहाँ पर पानी को भरते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो ऊपर का एक डेढ़ इंच हिस्सा है मुंह के पास का, उसको आपको छोड़ देना है, उसको आपको नहीं भरना है, क्योंकि जब हम इस फर्टिलाइज़र को बनने के लिए रखेंगे तो इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और उसको भरने के लिए जगह चाहिए, तो उसके लिए हम इस जगह को खाली छोड़ देंगे। इसके बाद इस कोल्ड ड्रिंक के बॉटल को आप टाइट ढक्कन लगा करके कम से कम पाँच छः दिन के लिए, हफ्ते के लिए ऐसे ही रख दो। पाँच छः दिन बाद हमारा ये फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो रिज़ल्ट आप देख रहे हैं ये है तकरीबन एक हफ्ते बाद का और मेरा फर्टिलाइज़र तैयार है पौधे में डालने के लिए। लेकिन यहाँ पर जब भी आप इसके ढक्कन को खोलेंगे पहली बार तो बहुत ही सावधानी से आपको खोलना है। जब जब आप इस बॉटल के ढक्कन को खोलेंगे तो आपको सावधानी से खोलना है, क्योंकि इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बनने की वजह से जैसे ही आप इसको खोलेंगे तो लिक्विड ऊपर तेज़ी से निकल करके आएगा, क्योंकि इसके अंदर गैस बन गई है। जैसे कि आप कोल्ड ड्रिंक की बॉटल खोलते हैं तो आपको धीरे धीरे खोलना होता है, कुछ उसी तरीके से इस लिक्विड के ढक्कन को आपको खोलना है। अब हमें इस फर्टिलाइज़र को डालना कैसे है हमारे पौधे के अंदर, वो आप ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, इस फर्टिलाइज़र के माप के लिए आप कोई भी ग्लास ले सकते हैं, जैसे कि मैंने लिया है ये इस ग्लास से एक चौथाई चम्मच ये फर्टिलाइज़र, और इसका कम से कम छः सात गुना मैं पानी इसके अंदर डालूंगी, क्योंकि ये जो फर्टिलाइज़र है हमारा वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसके अंदर एक एसिड बन गया है, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया है। तो अगर आप ज़्यादा मात्रा में देंगे तो ये पौधे को नुकसान कर सकता है, इसीलिए हमेशा इसको आप कम मात्रा में देंगे, डाइल्यूट करके देंगे। और जिस पौधे में मैंने वो चाय की पत्ती डाली थी तीन चम्मच, उसी पौधे में मैं ये लिक्विड फर्टिलाइज़र दे रही हूँ। इस फर्टिलाइज़र को यानी चाय की पत्ती तीन चम्मच और ये वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र अच्छे रिजल्ट के लिए आपको पंद्रह दिन में एक बार अपने गुलाब के पौधे के ऊपर इस्तेमाल करना है। बस दो बार आप इस फर्टिलाइज़र को अपने पौधे के अंदर डाल करके देखो, आपको कमाल का रिजल्ट मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।